नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम हिंदी विषय में व्याकरण के अंतर्गत दोहा छंद की परिभाषा उदाहरण सहित समझने वाले हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, बोर्ड परीक्षा हो या फिर कोई सी भी परीक्षा हो या इसके अलावा कंपटीशन एग्जाम हो तो उनमें भी यह प्रश्न है, उनके लिए भी यह प्रश्न जो है महत्वपूर्ण है। आप इस वीडियो को पूरा देखें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। दोहा छंद की परिभाषा उदाहरण सहित लिखिए। इसका उत्तर इस प्रकार से है। दोहा छंद की परिभाषा इस प्रकार है कि दिया गया कि दोहा छंद के प्रथम और तृतीय चरणों में तेरह तेरह मात्राएं होती हैं। प्रथम चरण कौन सा है कि मेरी भव बाधा हारो, ये प्रथम चरण है, और इसके अलावा जा तन की जाई परे, ये तृतीय चरण है। तो पहले और तीसरे चरण में तेरह तेरह मात्राएं होती हैं, जबकि दूसरे और चतुर्थ चरण में मतलब राधा नागरी सोई और श्याम हरित द्युति होई, ये दूसरा और चौथा चरण हो गए, तो इनमें ग्यारह ग्यारह मात्राएं होती हैं। तो इस प्रकार कुल चौबीस मात्राएं होती हैं एक चरण में, मतलब पहले और दूसरे चरण में मिला के कुल कितनी मात्रा हो गई, चौबीस मात्राएं हो गई। इसके सम चरणों के अंत में त गण अथवा ज गण का होना जरूरी है। तो इसका उदाहरण है, मेरी भव बाधा हरो राधा नागरी सोई, जातन की जाई परे श्याम हरित द्युति होए। ये दोहा छंद का उदाहरण है। प्यारे भैया बहनों, ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।